ये सांसद हो, मंत्री हो, नेता हो, इनकी गौरव गरिमा कहाँ चली जाती है जब पांच साल से बुलढाणा में हमारे बुजुर्ग अनशन में बैठे हुए, इनकी गौरव गरिमा को इनको ख्याल क्यों नहीं आता है? और आज इन्होंने एक बार कह दिया, आप कहते हो कि इनकी गौरव और गरिमा का ख्याल करके हम वापस चले गए। आप पांच साल से बैठे ऐसे ऐसे बुजुर्ग लोग बुलढाणा के अंदर में जिसको कोई दिखाने वाला नहीं है, तो जब उनको ख्याल नहीं है आपके गौरव और गरिमा का, तो उनके एक आश्वासन को आप सच कैसे मान गए? और अगर सच होता तो आज आपको दोबारा दिल्ली आना क्यों पड़ता?
जो अन्याय के खिलाफ लड़ रहे हैं उनको आप पकड़ के पूछ रहे हो क्यों नहीं अभी तक सॉल्व हुआ, लेकिन जिन्होंने सॉल्व करना चाहिए वो गणितज्ञ कहाँ है? उनको आप पकड़ो, उनको पूछो कि भैया ये लोग दर दर भटक रहे हैं तो तुम इतने कठोर बन के कहाँ बैठे हो?
बिल्कुल, आपने इसलिए कहा कि आप उनको पकड़ के पूछ रहे हैं क्योंकि हमारे सामने आप आते हैं, दर्द आप बयां कर रहे होते हैं, रो आप रहे होते हैं, पब्लिक प्लेस पे आप नजर आते हैं। इस डेमोक्रेसी में अगर आपके आवाज में ताकत होगी तो इस डेमोक्रेसी में सुनना पड़ेगा, अगर नहीं सुन रहा है तो आपके आवाज में कमी है, ये भी तय है।
सुनने वालों के कान कहाँ हैं वो दिखाओ। जो सुनने वाले हैं उनके कान आपको कहीं नजर आ रहे हैं? आपको कोई मंत्री आके आपको, आपको कुछ बताया उसने?
आज के डेट में उनके कान नहीं होते सर, सुन लीजिए मेरी बात। आप जिस प्रेस क्लब में बैठे हैं ना, छह आंख उनके तरफ से यहां खड़ा होगा कि कौन आया हुआ और क्या बात कर रहा है। आज के डेट में कान नहीं, आंखें होती है उनकी। पता नहीं कितने बुजुर्ग इस EPS 95 pension के इंतजार में कितने निकल लिए, कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। इस देश के अंदर में ये बुजुर्ग अपना पैसा मांग रहे हैं और धिक्कार है उन नौजवानों को जो आज भी नौकरी कर रहे हैं, और जब इस EPS 95 के कैटेगरी में आएंगे तो इन्हीं की तरह वो बेबस और लाचार होंगे, ना लड़ने लायक होंगे, ना आवाज उठाने लायक होंगे उस वक्त में। शायद इस देश को चलाने वाले जब 2014 में सत्ता पे बैठने वाले थे तो उन्होंने कहा था I am answerable, word by word मैं बता रहा हूं, I am answerable, मैं जवाबदेह हूं। 10 साल होने को आगे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसने कभी नहीं किया, उसके मंत्री, मंत्री और नुमाइंदे किसी के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते कहां हैं? उनके मुख्यमंत्री तक कहां प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं जो सत्ता उनसे सवाल करे? आप हम पे जो हमें जो कह रहे हैं, इस डेमोक्रेसी में चौथा स्तंभ का जो काम था कि प्रशासन और गवर्नेंस से सवाल करना, वो सवाल दस सामने आके आपसे वो आएंगे, बैठेंगे सवाल करने, आपको बोलेंगे, और अगर आप सवाल करेंगे तो आप पे तरह तरह के कानून लगाएंगे घुमा फिरा करके। तो हम सवाल किससे करें साहब? नजर तो आए रोड पे सवाल पूछने वाले, किसी से पूछे। दोस्तों नमस्कार। EPS 95 के लिए तमाम इस देश के करीब करीब 78 लाख जो ईपीएस पेंशनर हैं और करीब करीब 8.5 करोड़ के करोड़ जो करोड़ के करीब जो अंशदान कर रहे हैं, लगातार संघर्ष करते रहे। 7 दिसंबर से लेकर के 14 दिसंबर तक दिल्ली में वो डटे रहे और 14 दिसंबर को जब उनको एक आश्वासन दिया गया अलग-अलग एमपीज के द्वारा, तो उन्होंने आमरण अनशन खत्म किया था, क्रमिक अनशन भी खत्म किया और वापस चले गए थे। लेकिन उन्होंने कहा था कि अगर जनवरी के अंदर में उनकी सुनवाई नहीं होती है तो दोबारा से वो वापस आएंगे। 31 दिसंबर तक का टाइम दिया था। हालांकि उन्होंने 12 जनवरी को उन्होंने अलग-अलग देश के ईपीएफओ ऑफिस के ऊपर में प्रोटेस्ट किया, हर स्टेट के अंदर में कुछ नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि 30 जनवरी से दोबारा वो दिल्ली के अंदर आएंगे और क्रमिक अनशन शुरू में शुरू करेंगे और बाद में आमरण अनशन में उसको तब्दील करेंगे वो, अगर सरकार उनकी बात नहीं सुनती है तो।
दोबारा से यहाँ पे हमारे साथ जो लोग बैठे हुए हैं EPS 95 के पेंशनर्स हैं और लगातार जो संघर्ष इनको लीड कर रहे हैं, अशोक राउत जी भी हमारे साथ बैठे हैं, कमांडर अशोक राउत, और दोबारा दिल्ली में आए हैं और दोबारा से अपने संघर्ष को शुरू कर रहे हैं। क्या दोबारा से सरकार या सरकार इनकी बातों पे ध्यान देगी इस बार? क्या इनका जो इस बार का आंदोलन है वो आर या पार का होगा? क्या इस बार 2024 का चुनाव भी सामने है तो क्या करीब करीब ओवरऑल मैं बात करूं तो 10 करोड़ से ज्यादा जो EPS 95 के अंदर में आते हैं, पेंशनर के साथ अंशदान करने वालों भी करने वाले भी करीब करीब 30 से 40 करोड़ वोटर हो जाएंगे उसके अंदर में, तो क्या उस, उन वोटरों का ख्याल रख के भी सरकार इन पर ध्यान देगी? कई सवाल उठ रहे हैं और आखिर आखिर इनके आंदोलन में क्या कमी है कि यह सरकार को झुका नहीं पा रही है, यह भी सवाल एक बनता है। जबकि बुजुर्गों का जो इज्जत करना, उनकी बातों को सुनना इस देश की संस्कृति रही है, लेकिन सरकार इनकी बातें नहीं सुन रही है। कमांडर साहब, एक बार दोबारा से आप दिल्ली आए हैं और मुद्दा वही है, EPS 95 में पेंशन बढ़ाने का, पिछहत्तर सौ रुपए करने का, मेडिकल सुविधा देने का, हायर पेंशन की भी बात कर रहे हैं। क्या लगता है पॉइंट टू पॉइंट की फिर दोबारा आप दिल्ली में आए हैं, आश्वासन कई आपको एमपी ने दिए, सरकार की तरफ से कई लोगों ने आपसे इनडायरेक्टली कहा कि आपका काम हो रहा है, फिर ये आंदोलन करने की जरूरत क्या आन पड़ी इस बार इकतीस जनवरी से आपको?
देखिए आप, नमस्कार आपको। तो देखिए, आप जानते हैं चौदह तारीख को जब हमने अपना आमरण अनशन वापस लिया तो वो आदरणीय मंत्री जी ने हमें बुला के और हमें ये कहा, रिक्वेस्ट की बाकायदा कि ये आंदोलन वापस ले लो, हम आपका काम कर रहे हैं, जल्दी करेंगे। तो उनकी गौरव गरिमा रखते हुए उनके पद की और उन्होंने जो हमें कहा उस रिक्वेस्ट को हम उसको तवज्जो देते हुए हमने अपना आमरण अनशन स्थगित किया। अब उसके बाद हमने चौदह दिसंबर के बाद में फिर हम सोलह दिसंबर को उनको मिले, तीस दिसंबर को मिले और तब भी कुछ नहीं हुआ। इकतीस दिसंबर तक का हमने टाइम दिया था। फिर हमने चार जनवरी को सरकार को नोटिस भेजी कि हमारा काम आपने हमने दिए हुए टाइम में नहीं किया है, अब इसके बाद हमारा आंदोलन शुरू होता है। और फिर बारह तारीख को पूरे देश के ईपीएफओ ऑफिस को हमने घेराव किया, हर ज़िले में जहाँ जहाँ ऑफिसेस हैं। उसके बाद आपने आप देखा कि फिर हम वहाँ पे बारह तारीख को हम भी यहाँ दिल्ली में थे घेराव के लिए, बाईस को भी थे। फिर उसके बाद अभी हमने ये डिसाइड किया कि इकतीस से हम क्रमिक अनशन फिर शुरू करेंगे जंतर मंतर।
आपने एक बात कही बीच में, मैं आपको टोका नहीं, ये सांसद हो, मंत्री हो, नेता हो, इनकी गौरव गरिमा कहाँ चली जाती है जब पांच साल से बुल्डाना में हमारे बुजुर्ग अनशन में बैठे हुए, इनकी गौरव गरिमा को इनको ख्याल क्यों नहीं आता है? और आज इन्होंने एक बार कह दिया, आप कहते हो कि इनकी गौरव और गरिमा का ख्याल करके हम वापस चले गए। आप पांच साल से बैठे ऐसे ऐसे बुजुर्ग लोग बुल्डाना के अंदर में जिसको कोई दिखाने वाला नहीं है, तो जब उनको ख्याल नहीं है आपके गौरव और गरिमा का, तो उनके एक आश्वासन को आप सच कैसे मान गए? और अगर सच होता तो आज आपको दोबारा दिल्ली आना क्यों पड़ता?
तो देखिए, उन्होंने जो हमें कहा था वो ये कहा था कि अगले महीने के अंदर अंदर आपका काम करेंगे।
हम्म,
तो अभी जो हमें दिखता है, संसद शुरू होगी कल से 31 से 9 तक, और ये, ये है इंटरिम बजट।
हम्म, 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 हम्म,
अगर इसको कुछ बजटरी प्रोविजन की ज़रूरत है along with the interest what we are asking for जो ईपीएफओ की तरफ से, तो ये दोनों चीज़ें मिला के हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है।
हम्म,
तो इसीलिए हमें, हमने ये सोचा कि 31 से लेके 9 तक हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होने के अच्छे चांसेस है।
पहले भी आप संसद सत्र चल रहा था तभी आप लोग बैठे थे, उसमें चांसेस नहीं थे, फिर क्यों लाए थे इतने लोगों को आप लोग? ठंड में क्यों बिठाया था इन लोगों को? तब भी तो संसद चल रहा था इसी देश के अंदर में, और वही संसद है, एक ही संसद देश में है ना। तो फिर अब, अब संसद चलेगा उसमें हो जाएगा, इसकी क्या गारंटी है? और फिर वो कहेंगे कि नहीं हम अगली संसद में करेंगे, नहीं करेंगे, फिर आप दोबारा आएंगे, क्या गारंटी है उसकी?
देखिए, आंदोलन जब करते हैं तो आप एक महा बड़ी शक्ति, बड़ी व्यवस्था के खिलाफ कर रहे हैं, उनके आपके ताकत में फ़र्क है, और आप लोगों को मार के ये नहीं बोल सकते मैं इनकी बलि दे रहा हूँ आप हमारा काम करो, ये नहीं कर रहे हम लोग। हम लोग कंसिस्टेंसी रख रहे हैं। हम बुजुर्ग हैं, हमारे पास जितनी ताकत है, जितना पैसा है, जितना आरोग्य है, उस हिसाब से हम काम करेंगे।
इस देश के वही लोग इन बुजुर्गों की बलि ले रहे हैं। कितने लोगों की मौत हो रही है ईपीएस पेंशनर की?
तो ये सवाल आपको उनको पूछना चाहिए।
नहीं, आप सर आपको एहसास कराना पड़ेगा उनको।
मैं तो इनके टीम में से हूँ, सुनिए नहीं, बिल्कुल, तो वही एहसास उनको कराना है और उसके लिए हमें आपकी साथ चाहिए कि देखो भाई ये लोग मर रहे हैं, बिकॉज हमारे लिए decision delayed is delay is death actually.
चलिए, मैं इसलिए ये सवाल किया कि मैं पिछली बार जब इनके आंदोलन को कवर कर रहा था तो इन्हीं के साथी थे मेरठ के, जिनकी मौत हो गई थी इस आंदोलन से वापसी के दरमियान। उस आंदोलन की वजह से मौत नहीं हुई थी, मैं आपको क्लियर कर दूं, लेकिन घर जाके उनकी तबीयत बिगड़ती है क्योंकि सारा दिन वो धरना में बैठे रहे, आंदोलन में बैठे रहे, और घर पहुंचते तो उनकी मौत हो जाती है। और अलग-अलग कितना जाने कितने बुजुर्ग इस EPS 95 pension के इंतजार में कितने निकल लिए, कोई सॉल्यूशन नहीं मिला। इस देश के अंदर में ये बुजुर्ग अपना पैसा मांग रहे हैं और धिक्कार है उन नौजवानों को जो आज भी नौकरी कर रहे हैं, और जब इस EPS 95 के कैटेगरी में आएंगे तो इन्हीं की तरह वो बेबस और लाचार होंगे, ना लड़ने लायक होंगे, ना आवाज उठाने लायक होंगे उस वक्त में शायद। लेकिन ये जो अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं, मैं एक संदेश ये देना चाहता हूं कि आप देख लीजिए नजर खोल करके कि जो शख्स 30-30 साल, 35-35 साल इस देश में नौकरी करी, अलग-अलग अच्छे-अच्छे संस्थानों में नौकरी करी, 30,000, 40,000, 45,000, 50,000 रुपए तनख्वाह पा रहे थे, उनको 1,000 रुपए महज पेंशन पे आके टिका दिया जाए, यानी कि पा-, मछली को पानी में से निकाल के आपने जमीन पे रख दिया, कहता है जिंदा रहो, राइट। तो आप लोग, मैं इसलिए सवाल आपसे ये कर रहा हूं कि इस देश की व्यवस्था ऐसी है कि आप याचना करते रह जाइए, कोई फर्क नहीं पड़ता इस देश में।
आपने अरविंद जी बिल्कुल सही कहा है, यहाँ रोज़ाना 200 लोग मरते हैं। ईपीएस का एक सर्वे है कि ईपीएस पेंशनरों में से रोज़ाना 200 लोग मरते हैं। ये हमने सरकार को कई बार बताया, पत्रों के द्वारा बताया, आंदोलन करके बताया, नारे लगा के बताया, किस टाइप के आंदोलन हमने नहीं किए। हमने साष्टांग नमस्कार आंदोलन किए, हमने मुंडन आंदोलन किए, हमने अर्धनग्न आंदोलन किए, हमने क्या कुछ नहीं किया। लेकिन सरकार की जिम्मेदारी होती है कि जो प्रदर्शन हो रहे हैं, आंदोलन हो रहे हैं, जो लोगों की भावना है उसको समझे। तो उसको मैं तो आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि जो सवाल आप हमसे पूछ रहे हैं अच्छी बात है और हम जिम्मेदार है इस चीज़ के लिए, जिम्मेदारी पूरी तरह से स्वीकारते हैं। तो सरकार को भी आपको ये सवाल पूछने चाहिए कि भैया ये हो रहा है, तुम कर क्या रहे हो। मैंने कभी देखा नहीं, ये अभी जो आंदोलन हमारे चल रहे हैं, कि कोई सरकार, एक सरकार के नुमाइंदे को कोई पूछ रहा है, क्वेश्चन पुटअप कर रहा है कि भैया ये लोग मर रहे हैं, आप लोग कर क्या रहे हो, आप सिर्फ कुछ कुर्सी गर्म कर रहे हो या कुछ जनता की सुन, सुन भी रहे हो, अपने हिसाब से आप जो करना है दे रहे हो, लेकिन जो मांग रहे हैं उनकी मांग मांगों पर आप जोर दे रहे हो, विचार कर रहे हो, ये आपको सरकार को पूछना चाहिए।
नहीं, बहुत अच्छा इन्होंने सवाल जो प्रेस के लिए इन्होंने बोला कि आपको सरकार से सवाल करना चाहिए। इस देश को चलाने वाले जब 2014 में सत्ता पे बैठने वाले थे तो उन्होंने कहा था I am answerable, word by word मैं बता रहा हूं, I am answerable, मैं जवाबदेह हूं। दस साल होने को आगे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसने कभी नहीं किया, उसके मंत्री मंत्री और नुमाइंदे किसी के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते कहाँ हैं? उनके मुख्यमंत्री तक कहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं जो सत्ता उनसे सवाल करे? आप हम पे जो हमें जो कह रहे हैं, इस डेमोक्रेसी में चौथा स्तंभ का जो काम था कि प्रशासन और गवर्नेंस से सवाल करना, वो सवाल दस सामने आके आपसे वो आएंगे बैठेंगे सवाल करने, आपको बोलेंगे, और अगर आप सवाल करेंगे तो आप पे तरह तरह के कानून लगाएंगे घुमा फिरा करके। तो हम सवाल किससे करें साहब? नजर तो आए रोड पे सवाल पूछने वाले, किसी से पूछे।
वही मैं बोल रहा हूँ कि अभी अभी क्या हो रहा है, जो अन्याय के खिलाफ लड़ रहे हैं उनको आप पकड़ के पूछ रहे हो क्यों नहीं अभी तक सॉल्व हुआ, लेकिन जिन्होंने सॉल्व करना चाहिए वो गणितज्ञ कहाँ है, उनको आप पकड़ो, उनको पूछो कि भैया ये लोग दर दर भटक रहे हैं तो तुम इतने कठोर बन के कहाँ बैठे हो।
बिल्कुल, आपने इसलिए कहा कि आप उनको पकड़ के पूछ रहे हैं क्योंकि हमारे सामने आप आते हैं, दर्द आप बयां कर रहे होते हैं, रो आप रहे होते हैं, पब्लिक प्लेस पे आप नजर आते हैं। इस डेमोक्रेसी में अगर आपके आवाज में ताकत होगी तो इस डेमोक्रेसी में सुनना पड़ेगा, अगर नहीं सुन रहा है तो आपकी आवाज में कमी है, यह भी तय है।
सुनने वालों के कान कहाँ हैं वो दिखाओ। जो सुनने वाले हैं उनके कान आपको कहीं नजर आ रहे हैं? आपको कोई मंत्री आके आपको आपको कुछ बताया उसने?
आज के डेट में उनके कान नहीं होते सर, सुन लीजिए मेरी बात।
आपने
आप जिस प्रेस क्लब में बैठे हैं ना, छह आंख उनके तरफ से यहां खड़ा होगा कि कौन आया हुआ और क्या बात कर रहा। आज के डेट में कान नहीं, आंखें होती है उनकी, ये आपको मैं बता देता हूं।
चलो आपके माध्यम से उनको इतना पता चले कि ये लोग सब लाचार है, गरीब है, लड़ रहे हैं, इनका काम जल्दी से जल्दी होना चाहिए।
चलिए, कल से आमरण अनशन पे बैठ रहे हैं, लेकिन मुद्दा और सवाल सिर्फ इतना है कि इस देश के कम से कम तेरह करोड़ से चौदह करोड़ जनता ऐसे है जो इस स्कीम के तहत जो सफर कर रहे हैं पचहत्तर लाख से ज्यादा, और आने वाले वक्त में करोड़ों सफर करने वाले हैं। लेकिन जो सफर करने वाले हैं उनको अभी समझ में नहीं आ रहा है। उनके लिए ये बुजुर्ग ही लड़ाई लड़ रहे हैं और हमारे सवालों का भी सामना कर रहे हैं। शर्म आनी चाहिए उनको कि जिस दिन वो इस कुर्सी पे बैठ के और जब रो रहे होंगे तब क्या उनको कोई दिखाने वाला भी बचा होगा? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इनका जब आंदोलन भी शुरू होगा तो आप लोगों को अपडेट रखूंगा। बाकी देखते हैं इनकी आंदोलन कहां तक पहुंचती है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, नमस्कार।